Hello everyone, welcome to all in next FAME. आज हम पढ़ने वाले हैं जनरल स्टडीज का सेट नंबर फोर। यहाँ आपको प्रोवाइड होते हैं ट्वेंटी क्वेश्चन। एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ जिसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होता है। ये सभी क्वेश्चन आपके लिए बिहार शिक्षक भर्ती में पैनासिया का काम करेंगे, because बिहार शिक्षक भर्ती में जनरल स्टडीज का जो वेटेज है वो सबसे ज़्यादा रखा गया है। बिना इसके सिलेक्शन की कल्पना भी आप नहीं कर सकते। 150 मार्क्स का आपका PRT में है, 50 मार्क्स का टीजीटी एंड 50 मार्क्स का आपका पीजीटी का सिलेबस है, जो कि जनरल स्टडीज जिसमें मैथ्स एंड रीजनिंग भी इंक्लूड है, वो भी मैं आपको कराऊंगा। सो गाइज, इन जनरल स्टडीज के आप नोट्स बनाएं, इनको डेली बेसिस पे लर्न करें, क्योंकि इसके बिना सिलेक्शन नहीं हो सकता। स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। फर्स्ट क्वेश्चन है, गैलरस ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? राइट आंसर कोलंबिया में है गैलरस ज्वालामुखी। और ये गैलरस ज्वालामुखी सी लेवल से कितना ऊंचा है? तो 4276 मीटर की हाइट है गैलरस ज्वालामुखी की। और यहां पर फर्स्ट टाइम इरप्शन कब हुआ था? 7 दिसंबर 1586 को फर्स्ट टाइम इरप्शन हुआ था। और कोलंबिया किस कॉन्टिनेंट का पार्ट है? तो साउथ अमेरिका का पार्ट है कोलंबिया। साउथ अमेरिका के ब्राजील कंट्री में ही कौन सी रिवर बहती है? अमेजन रिवर बहती है, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी नदी है। और सबसे लंबी नदी की हम बात करें तो वो है नील नदी, जो कि दुनिया की सबसे लंबी नदी है। इंडिया में यदि हम बात करें ज्वालामुखी की तो इंडिया में है बैरन आइलैंड। तो बैरन आइलैंड याद रखेंगे, जो कि इंडिया का एक एक्टिव वोल्केनो है। और ये कहां पर है? अंडमान निकोबार आइलैंड में। और अंडमान निकोबार आइलैंड से एक क्वेश्चन और याद रखना आपको कि लिटिल अंडमान एंड निकोबार को कौन अलग करता है? तो 10 डिग्री चैनल से लिटिल अंडमान एंड निकोबार अलग होते हैं। तो इस क्वेश्चन से हमें इतनी जानकारी मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थोसेघर वाटरफॉल किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर महाराष्ट्र में है थोसेघर वाटरफॉल। और यह महाराष्ट्र के कोंकण क्षेत्र के सतारा शहर के पास थोसेघर गांव में है थोसेघर वाटरफॉल। नेक्स्ट यहां से क्वेश्चन जो हमें याद रखना है कि तारापुर परमाणु एनर्जी स्टेशन कहां पर है? तो वो भी महाराष्ट्र में है। और नरोड़ा की बात हो तो वो है उत्तर प्रदेश में। जनरली स्टूडेंट यहां पर कंफ्यूज हो जाते हैं नरोड़ा एंड तारापुर में, तो तारापुर महाराष्ट्र में है एंड नरोड़ा यूपी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के उत्तरी गोलार्ध में रहने वाली कुल मानव आबादी का अनुमानित प्रतिशत क्या है? मीन्स जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, देखो हेमिस्फीयर टू होंगे, एक होगा आपका northern and second one is southern hemisphere. तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में टोटल जो पॉपुलेशन है वो 90% पॉपुलेशन रहती है और 10% पॉपुलेशन कहाँ है आपका? साउदर्न हेमिस्फीयर में। तो राइट आंसर is 90% population कहां पर है? पृथ्वी के उत्तरी गोलार्ध में, मींस नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। Next question, question number fourth, Khanwa का युद्ध किसके बीच हुआ था? राइट आंसर, देखो खानवा का युद्ध पहले पानीपत का हुआ, बाबर आया। बाबर कहाँ आता है? इंडिया में। इंडिया में बाबर आया, उसने पानी पिया, खाना खाया, चप्पल पहनकर घर गया। मीन्स पानी पिया मीन्स पानीपत का युद्ध हुआ पहला, खाना खाया खानवा का युद्ध हुआ, च से चंदेरी का युद्ध हुआ और घ से घाघरा का युद्ध हो जाता है। यानी कि चार युद्ध बाबर इंडिया में लड़ता है। पहला 1526 में लड़ता है, दूसरा 27 में, फिर 28 में, फिर 29 में। ये चारों युद्ध में बाबर विजयी होता है। तो सेकंड युद्ध खानवा का युद्ध ये हुआ था बाबर और राणा सांगा के बीच में। पानीपत का पहला युद्ध 1526 में, जिसमें बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। तो ये दोनों आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन विजयनगर नगरी की स्थापना कौन सी शताब्दी में हुई थी? तो राइट आंसर क्या होगा इसका? फोर्टीन्थ शताब्दी में विजयनगर शहर की स्थापना हुई थी। किसने करवाई थी? हरिहर एंड बुका ने 1336 में। 1336 में हरिहर एंड बुका ने इसकी स्थापना की थी। ये क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम पूछा गया कि विजयनगर शहर की स्थापना किसने कराई? हरिहर एंड बुका ने। कब कराई थी? 1336 में। और शताब्दी की बात होगी तो फोर्टीन्थ शताब्दी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 6 मार्च 1944 को इंडियन नेशनल आर्मी ने किस नगर पर अधिकार कर लिया था? राइट आंसर कोहिमा पर इंडियन नेशनल आर्मी ने अधिकार कर लिया था 1944 में। और नारा वहां पर क्या गूंज उठा था? दिल्ली चलो, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा। तो ये पॉइंट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरराष्ट्रीय मानक संस्थान का मुख्यालय कहां स्थित है? राइट आंसर, अंतरराष्ट्रीय मानक संस्थान का जो मुख्यालय है वो है जिनेवा में, और जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। और इसकी जो स्टैब्लिशमेंट हुई थी वो 1947 में इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी। और इसी टाइम इंडिया क्या हुआ था? इंडिपेंडेंट हुआ था, आजाद हुआ था 15 अगस्त उन्नीस को, तो 1947 से यहाँ ये याद रख लेंगे कि उन्नीस सौ सैंतालीस में ही क्या हुआ था, अंतर्राष्ट्रीय मानक संस्थान की स्टैब्लिशमेंट हुई थी। और कहां पर है ये? जिनेवा स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने प्रथम सुरक्षित टीकाकरण विधि विकसित की थी? मीन्स टीकाकरण की जो शुरुआत हुई थी वो किसने की थी? तो राइट आंसर एडवर्ड जेनर ने टीकाकरण की शुरुआत की थी। मीन्स वैक्सीन की खोज किसने की? तो एडवर्ड जेनर ने। वहीं अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किसकी खोज की थी? तो पेनिसिलिन की खोज की थी। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया कि पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल सम्राट ने जामा मस्जिद का निर्माण करवाया था? राइट आंसर शाहजहां ने जामा मस्जिद का निर्माण करवाया था। और जामा मस्जिद इंडिया की सबसे बड़ी मस्जिद है और इसकी जो शुरुआत हुई थी 19 अक्टूबर 1650 में इसकी नींव रखी गई थी और यह सोलह सौ उनसठ में बनकर तैयार हो गया था। वहीं शाहजहां ने जामा मस्जिद बनवाया, लाल किला बनवाया और आगरा में का ताजमहल भी किसने बनवाया था? शाहजहां ने ही बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नादिर शाह ने किसके शासनकाल के दौरान दिल्ली पर आक्रमण किया था? तो नादिर शाह इंडिया में आता है और इंडिया में मुगल शासन था उस टाइम और मैक्सिमम सोना, हीरे, जवाहरात सब लूट कर ले गया। तो ये कब आक्रमण करता है? तो सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह ने इंडिया में आक्रमण किया था और उस टाइम जो शासन था वो किसका था? मोहम्मद शाह, जो कि एक मुगल शासक था। और मोहम्मद शाह को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको रंगीला के नाम से भी जाना जाता है। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिरजू महाराज कौन सी नृत्य शैली के विख्यात नर्तक हैं? बिरजू महाराज को कौन सा नृत्य आता है? तो राइट आंसर कथक नृत्य से संबंधित है बिरजू महाराज। और ये कथक नृत्य, देखो एक होता है कथक और दूसरा होता है कथकली। कथकली जो है वो केरला की है, कथकली केरल की है, बट कथक जो है ये है आपका उत्तर प्रदेश, जहां पर कैपिटल है लखनऊ और यहां पर सीएम कौन है? आदित्यनाथ योगी। तो कथक डांस यूपी का है और इसी से संबंधित है बिरजू महाराज। तो उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। वहीं भरतनाट्यम कहाँ का है? तमिलनाडु का। और ओडिसी उड़ीसा का है। कुचिपुड़ी आपका आंध्र प्रदेश का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंकलेश्वर निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? राइट आंसर केमिकल इंडस्ट्रीज के लिए प्रसिद्ध है अंकलेश्वर। और ये कहां पर है? तो ये है आपका गुजरात में। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि अंकलेश्वर कहां है, तो राइट आंसर क्या होगा? गुजरात। और गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य में कौन से तत्व विद्यमान होते हैं? सूर्य किन किन तत्वों से मिलकर बना होता है? तो हाइड्रोजन एंड हीलियम से मिलकर बना क्या है सूर्य। सन का जो आउटर सरफेस टेम्परेचर है वो कितना है? तो वो 6000 डिग्री सेल्सियस है। ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ लेता है। और सन में जो एनर्जी का सोर्स है वो क्या है आपका, किस तरीके से होता है? तो वहां पर होता है न्यूक्लियर फ्यूजन। ये भी आपको याद रखना है, न्यूक्लियर फ्यूजन होता है। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन से ही सन में क्या होती है, लाइट आपको नजर आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि औरंगजेब की मृत्यु कहां हुई थी? तो राइट आंसर, औरंगजेब की जो मृत्यु हुई थी वो महाराष्ट्र के अहमदनगर में हुई थी। और कब हुई थी? 1707 में महाराष्ट्र के अहमदनगर में औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है। और महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले के खुलताबाद में औरंगजेब को क्या किया गया था? दफनाया गया था। यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और इसने कब से कब तक शासन किया? तो 1658 से लेकर 1707 तक इसने शासन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता प्रथा का उन्मूलन करता है? मीन्स अब अनटचेबिलिटी को बताता है। तो राइट आंसर क्या होगा? आर्टिकल 17 एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी की बात करता है। वहीं आपको ये याद रखना है यहां से कि फंडामेंटल राइट्स कितने हैं, क्योंकि ये जो आर्टिकल है 17 ये कहां से आता है? फंडामेंटल राइट से आता है। तो फंडामेंटल पार्ट 3 में है। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि फंडामेंटल किस भाग में है, तो पार्ट 3 में है। फंडामेंटल राइट्स टोटल आपके 6 हैं। फर्स्ट राइट टू इक्वालिटी जो कि 14 से 18 आर्टिकल तक है। नेक्स्ट राइट टू फ्रीडम 19 से 22 आर्टिकल तक। और इसके बाद आता है आपका राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन जो कि आर्टिकल 23 से लेकर 24 तक। Next right to freedom of religion 25 से 28 तक। And cultural and educational right यह आपका 29 से लेकर 31 तक। एंड आपका जो 32 है, आर्टिकल 32, वो right to constitutional remedies article 32, ये आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। और आर्टिकल 32 को ही भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा था, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन किस संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पहली बार संशोधित किया गया? तो राइट आंसर बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत पहली बार संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किया गया। और ये कब किया गया था? 1976 में, जब इंदिरा गांधी की गवर्नमेंट हुआ करती थी। तो इस time sovereign democratic republic, sovereign socialist, secular word भी जोड़ा गया, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस तारीख को महासभा द्वारा संयुक्त राष्ट्र के ध्वज को अंगीकार किया गया? राइट आंसर 20 अक्टूबर 1947 को महासभा द्वारा संयुक्त राष्ट्र ध्वज को अंगीकार किया जाता है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 24 अक्टूबर 1945 को इसकी स्थापना हुई थी। और ये कहां पर? सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया में। और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? तो वो है न्यूयॉर्क। ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, बांदीपुर राष्ट्रीय प्राणी उद्यान कहाँ स्थित है? तो बांदीपुर आपका कर्नाटका में है और कर्नाटका के मैसूर जिले में है। मैसूर टाइगर के नाम से किसे जाना जाता है? तो टीपू सुल्तान को, ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, पानीपत के तीसरे युद्ध में मराठाओं को किसने हराया था? राइट आंसर अहमद शाह अब्दाली ने हराया था। और वो क्या था? एक अफगान था। तो आंसर में क्या लिखना है? अफगानों ने हराया था। और कब हराया था? 1761 में। पानीपत के तीन युद्ध हुए, 1526 में पहला, दूसरा हुआ 56 में और तीसरा 1761 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, भारत की पहली बोलती बोलती हुई फिल्म कौन सी है? तो राइट आंसर यहां पर आ रहा है, पहली बोलती फिल्म कौन सी है? राजा हरिश्चंद्र, आलम आरा, दुनिया ना माने या फिर आदमी। तो आपने इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि भारत की पहली बोलती हुई फिल्म कौन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसे आपसे मैंने लास्ट क्लास में पूछा था, इसका राइट आंसर क्या है वो आपसे डिस्कस कर लेता हूं। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना किस एक्ट के तहत हुई थी? राइट आंसर रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के तहत सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कलकत्ता में हुई थी। और जब इंडिया का संविधान लागू कर दिया गया उसके बाद जो आपका सर्वोच्च न्यायालय था वो कहाँ स्थापित कर दिया गया? दिल्ली में। और ये कब फोर्स में आ गया, कब नोन में आ गया? तो 28 जनवरी 1950 को। So guys all the best, hope so ये सभी क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट, आपके लिए इंपॉर्टेंट साबित होंगे और इन क्वेश्चनों के आपने नोट्स बनाने हैं और डेली बेसिस पे इनको लर्न करना है। All the best, thank you very much.